हलो बिचो तो मैं आज आपको बताऊंगी बार्टिक प्रिंटिंग की टेकनीक बहुत इजी टेकनीक है इस टेकनीक में आपको बस क्या करना है सबसे पहले मटीरियल आपको जो चाहिए एक प्लेन कपड़ा कोई भी तो वाइट कलर का फैब्रिक आपकर करते हैं पिकर इस पर आपको चाहिए मोबत्ती आप लोग यूज करता है जलाने के लिए वह है तो तो इस आपको क्या कर लेना है सबसे पहले वेक्स तयार करनी है उसके लिए आपको जो भी केंडल आपके पास है उसको छोटे-चोटे पीसिस में उसको तो लो और उसको एक बरतन पे मेल्ट कर तो आपको केंडल इसको छोटे-चोटे पार्ट में आप सबसे पहले आपको इसको ब्रेक करना है तो आपके रेख सकते हो यह और जादर बड़े पीसिस आपको इसको और चोटे पार्ट में तोड़ लेना है सो दैट इसको मेल्ट करना बहुत ईजी रहे और आप जो भी सम जाएगी तो आपको इसको अपने कपड़ों पेपलाए करना है तो आए मैं दिखाते हूं इसकी मेल्टिंग कैसे करने हैं आपको मेल्टिंग आप गैस पर भी कर सकते हैं मेरे पास टो व एकचली नहीं आवलेबल था मेरे पास इंडक्शन अविलेबल था तो मैं इस पर मेल्टिंग कर रही हूं आप नॉर्मल गैस के उपर पानी रखी एक फ्राइंग पैन पर और उसके उपर स्टील का बटन रखेगा जिस पर आपे वेक्स डालेंगे मैंने इससे पहले और भी सेंपल्स प्रिपेर किये थे बच्छों के प्राक्टिकल स्केले सो मेरे पास अल्रेडी एं मैं इसी के उपर आपको दिखाऊंगी अद्वार्स आप इसके उपर आपके पास जो भी आपकी मैं जाल लीजे एंड इसको इस पानी पर रख दीजे मेल्ट होने के लिए बहुत ज्यादा पानी आपको नहीं भड़ना ह कि वह बॉल होते समय आपकी बोल के अंदर चला जाए तो बस एक थोड़ा सा माउंट आपको लेना है कि इतना इतने अच्छे सा वह गरम हो जाए कि वेक्स मेंट हो जाए लगाए है इसको पानी आपको तेमपविशत प्रिशु करेना है और अगर एकडम बॉइल हो करकर के बटन के अंदर भी न जाए आपको इस packs को भीच भीच में stir करते रहना है, हिलाते रहना है, so that कहीं पर कोई लंग ना रहे या पिर अनमेल्टेड वेक्स ना रहे, ये wax पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी है, अब नाओ रिमूव इट फॉम दिस पैन और हम लोग स्टार्ट करेंगे अपनी बार्तिक प्रिंटेग तो बच्चो मैंने इसको एक ब्रॉड दूसरे बरतन पर ट्रांस्फर कर लिया, आप चाहें तो इसको इसको इस पर ही रहने दीजिए, बहुत केवफुली इसको घीजेगा, मैंने एक थोड़ा सा चौड़ी कटोरी पर इसको ट्रांस्फर कर लिया है, तो इसको पूरे सेंपल को आपको इस पर डिप करना है, बस बी केवफुल कि आप अपना हाथ ना जलाएं, ये वैक इतनी ज़ादा गरम नहीं है, तो मैं इसको simply भी अपने fingers को यूज़ करके, मैं इसको इस पर वैक साब्लाई कर सकते हूं, विकर्स इस नौट थाट होट, तो आप देख सकते हैं, दोनوں साइट से मैंने अच्छे से इसको सैम्पल पर dipp कर दीया है और अब आपको इसको हटा करके इसको थोड़ी दियर के लिए इसको सूखने देना अच्छें से तो मैंने सैम्पल को इस तो सोखने के लिए रख सकते है एक बार ये wax अच्छे से सूख जाएगी तो हम इस पर marbling effect क्रेट करेंगे पच्छों जैसे कि आप देख सकते हैं ये wax से sample एकदम wax सूख चुकी है sample जो हमारा एकदम stiff हो चुका है अब आपको इस sample को किसी भी shape में इसको इस तरह से crumble करना है so that इस पर जो wax है उसकी बीच की layers पर जाएं मतलब wax की जो है इस तरह से आपके इस पर layers पर जाएं जहांपे से wax जो हो हट जाएगी बहुत आपको इसको बहुत ही delicate way पर बहुत अच्छे से आपको इसको crush करना है और एक से एक दो से जाधा बार प्रीज इसको crush ना करें वरना उसका effect उतना अच्छा नहीं आएगा यह हमारा sample इससे बीच-बीच में से अब देखिए इतनी wax निकल चुकी है अब हम इसको एक color solution पर dip करेंगे आप color solution कैसे बना सकते हैं मैंने normal food color यूज़ किया इसको पानी पर घोल के आप याद रखिए आपको गरम पानी का solution बिलकुल नहीं यूज़ करना है जो wax है वो melt हो जाएगी आपकी आपको ठंडा पानी इसमें यूज़ करना है तो आप normal color को पानी पे घोल लीज़े उससे बना लीज़े या फिर अगर आपके पास कोई fabric color है उसको पानी में घोल करके बना लीज़े उसका solution और या आपके पास हल्दी है तो हल्दी को पानी में boil कर लीज़े और उसके बाद उसको ठंडा करके उस solution को आप यूज़ कर सकते हैं अपने बाटिक प्रिंटिंग के टिकनीक पे तो मेरे पास और यहां पर एक food solution मैंने बनाया हुआ है इस पर मैं आपको यह कपड़ा डिप करके बताऊंगे कि इस पर कैसा effect आता है तो इस तरह के से हमें कपड़ा अच्छे से इस पर डिप कर देते हैं जैसे कि आप देख सकते हो बच्छों यह कपड़ा इस पर बहुत अच्छे से डिप हो चुका है लेकिन इस कपड़े पूरी वैक्स सॉरी कलर नहीं चड़ा है विकर्स इस पर अल्रेडी वैक्स है जिस जगे पर वैक्स हटी है उस जगे पर कलर चड़ा है अब हमें इसको इस से निकाल लेना है आप प्लीज न्यूस पेपर का यूज कीजिए क्योंकि इस से थोड़ा कलर और सपर हो जाता है सी हाव ब्यूटिफुल दिस सैंपल इस प्रिपेरड राइट तो यह आपकी मार्बरिंग टेक्नीक से आपका सिंपल स्री सैंपल प्रिपेर हो चुका है नाओ वट वी विल डू हम इस सैंपल को नॉमल थोड़ा पानी से वाश कर लेंगे सो देट उपर का जो कलर हो हट जाए और उसके बाद हम इसको आईरन कर लेंगे जो हमारी यह वैक्स है यह मेल्ट हो जाए और उसके बाद हमें इसको इसको जो रियल एफेक्ट है वो इसकी अब हमें वेक्स रिमूव करनी है तो वेक्स रिमूव करने के लिए हमको इस सैंपल को इसको आईरन करना पड़ेगा इसको न्यूस पेपर के बीच में रख करके जो न्यूस पेपर की लेर से वो उसकी वेक्स अब्जॉब कर लें वेक्स इदर अदर स्पॉइल ना ह तो यह हमने नियूसपेपर ले लिया इस तरह से आपको समब्टेश करना है और नियूसपेपर की दूसरी सफे से उसके करके रख देना है देन आपको आइरन गरम आइरन लेनी है और इसको यह देखिए इसकी जो वेक्स है वह रोड होकर आपके निewस्पेपर पर अबसर्ब हो रही है तो इस पर अच्छे से आपको Vax करनी है इसकी सारी Vax लिट होकर के निewस्पेपर पर आजाए तो ऐसे करते हुए जो आपका आपको डिरेक्ट आइरन अप्लाइ नहीं करनी है सैंपल के ऊपर विकास उससे क्या होगा आपकी वेक्स आइरन पर चिपक जाएगी और सैंपल और आइरन दोनों ही जलने के चांसेज है तो ऐसे स्लोली स्लोली आप लेयर्स चेंज करते रहें अगर आपको लग रहे है कि वो जादा वेक्स अबजॉफ कर दिये इस थरीके से आपको दीरे दीरे करते हुए जो आपका सैंपल है उसकी वैक सारी के सारी रिमॉब कर देनी है अब आप देख सकते हो बचों की इस पर बहुत ही कम एक लाइन पर उसके बॉर्डर पर थोड़ी से वैक्स बची थी और मुस्ट रसे वैक्स निकल चुकिया है विकास वैक्स न्यूस पर पर आना बंद हो अगर आपको लगता है कि कहीं पर अगर इसकी और वैक्स है तो आप उसको कम्क्लीट इसको आपको वैक्स रिमॉव करनी है सैंपल से तो बच्चो नाओ यू केंज सी मेरे पूरे सैंपल से वैक्स रिमॉव हो चुकी है तो बहुत ही ब्यूटिफुल एफेक्ट इस सैंपल पर आया है ठीक है यह और इसका प्रिंस्पल यह था कि जहां-जहां पर हमारी हमने पहले पूरे सैंपल पर वैक्स अप्लाई की उसक पर इसको कलर सलुशन पर डिप किया और जहां पर हमारी वैक्स की लेर्स थी जैसे यहां पर थोड़ी पतली लेर थी यहां पर पर पूरा यह पाटन क्रेट हुआ तो बहुत ही ब्यूटिफुल पैटन्स बिना सकते हो अपनी टी शिर्स को कलर कर सकते हो बस यह चीज धिया आप इसकी सारी वैक्स रिमूव हो चुकी है बट अगर आप चाहें कि इसमें बिल्कुल भी लास्ट कुछ थोड़ा सा भी वैक्स रिमूव ना रहे तो वाट यू जस्ट वाश इत विद नॉर्मल सोफ वाटर या जो डिटरजन सोफ का वाटर रतव से इसको वाश कर अगर आप अपने घर के कपरों में यह चीज़ कर रहे हैं टी शिर्ट और किसी और चीज़ पे तो उसका भी सेम चीज़ है वैक्स रिमूव करने के बाद आप इसको वाश कर लीज़े था कि थोड़ा सा भी इस पे कुछ भी वैक्स का रिमेन ना रहे और उसके बाद उसको तो नॉम आपको अपको पसंद आई होगी अगर आपको ताई और ब्लॉक्रिंटिंग की तिक्निक्स पी चहिए बाथ वाथ दै कि अचे वे लिजर साज को में तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर ढरकर कंग सकते और आपको वीडियो पसंद आई प्लीस लाइक दिस which will help you in preparing your practical file as well as in your practicals so thank you for watching